हेलो एवरीवन, मैं दीपा आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Baag Bagicha Passion में, जहाँ हम बात करते हैं पेड़ और पौधों की। अगर आपको नेचर पसंद है, आप नेचर लवर हैं, तो डेफिनेटली आपको खूबसूरत फूल पत्तियों से प्यार होगा ही। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाह रही हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप मिस ना करें। पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे साथ आखिर तक बने रहिएगा। आज हम बात करने वाले हैं कैलेंडुला फ्लावर की। हम इसकी बात नहीं करेंगे कि कैसे इसको रिपोर्ट करते हैं या कैसे इसको लगाते हैं। आज हम बात करेंगे कि कैसे नेक्स्ट सीज़न के लिए इसके seeds प्रिजर्व करने हैं। बहुत अच्छा plant होता है, आप सीड देख सकते हैं, बहुत सारे सीड मिलते हैं, बहुत सारे गुच्छों में फूल आते हैं, बहुत सारे कलर में फूल आते हैं। तो इसके seeds अगर हम ढंग से प्रिजर्व करें तो नेक्स्ट टाइम हमें कोई plant परचेज नहीं करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं ये इसके तैयार सीड हैं। इसके कच्चे सीड ग्रीन कलर के होते हैं जो बिल्कुल भी नहीं तोड़ने हैं हमें, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो सीड को हमें पेड़ पर ही पकने देना है, तैयार होने देना है, ड्राई होने देना है। और जब वो ब्राउन कलर के हो जाएं और आपको तभी उसको कट करना है प्रिजर्व करने के लिए। जो मॉइस्ट सीड या ग्रीन सीड होते हैं वो कोई plant नहीं बनाते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं। अगर आप नेक्स्ट सीज़न देखेंगे उनको रखकर तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। जो ये फ्लावर होता है जब ये स्पेंड हो जाता है तो इसी के नीचे बहुत सारे seeds होते हैं। तो अगर सीड प्रिजर्व करना चाहते हैं तो फ्लावर स्पेंड होने के बाद उसको ना तोड़े और उसको ड्राई होने दें। आप ध्यान रखिएगा, डेली अपना इंस्पेक्शन करते रहिए plant का, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे तो हवा के साथ उड़ जाएंगे, वो आप collect नहीं कर पाएंगे। तो आप देखिएगा डे बाय डे आप इसको ड्राई होते हुए देखेंगे और जब आपको लगेगा कि ये अच्छे से ड्राई हो चुका है तब इसको कट कर लेंगे। ग्रीन सीड नहीं तोड़ने हैं क्योंकि ग्रीन सीड ब्राउन सीड के साथ मिक्स हो जाएंगे तो मॉइस्चर रिटर्न हो जाएगा उसमें भी और वो ख़राब हो जाएंगे। ये देखिए ये पूरा तैयार सीड है और आपको यहीं से तोड़ना है। और इसको तोड़ने के लिए इसका पूरा का पूरा यहाँ से निकाल लेंगे और उसके बाद हम सीड अलग कर लेंगे। ये देखिए आप इस तरह से करेंगे तो आपके seeds बाहर आ जाएंगे और आप इसको collect कर लीजिए। ये plant बहुत इजी टू ग्रो होता है और बहुत इजी टू मेंटेन होता है। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, बस इसके सीड अच्छे से प्रिजर्व हो जाएंगे तो नेक्स्ट टाइम आपको ये plant भी नहीं परचेज करना पड़ेगा। अभी मैंने जो सीड तैयार हो गए थे क्योंकि मुझे collect नहीं करने थे तो मैंने उनको ऐसे ही इधर उधर फेंक दिया था। तो आप देखेंगे दस पंद्रह दिन में ही सारी जगह एक एक सीड बाहर, अ, जर्मिनेट हुआ था और बहुत अच्छी ग्रोथ की उसने।
और आपके पास बहुत सारे सीड्स हो जाते हैं तो आप किसी से एक्सचेंज भी कर सकते हैं या किसी को एज ए गिफ्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि गार्डनर के लिए अगर आ, किसी से सीड मिल जाए या कोई प्लांट मिल जाए तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी खुशी की बात होती है। तो हम एक्सचेंज कर सकते हैं। तो ये सारे सीड्स हम इसी तरह से निकाल लेंगे। बस ध्यान रखिएगा कि ग्रीन सीड्स के साथ मिक्स ना करें। जो प्रॉपर सूखा हुआ ड्राई हो, ब्राउन हो चुका हो, वही हम सीड यूज़ करेंगे। विंटर फ्लावर्स का टाइम जा चुका है। अब जो प्लांट का साइज़ भी है और जो उसकी शेप है वो बिगड़ने लग गई है। फ्लावर का साइज़ बहुत छोटा हो गया है और प्लांट आपको ड्राई अप होना भी दिखाई नज़र आएगा कि वो प्लांट नीचे से सूखना शुरू हो गया है। तो ये सही टाइम है सीड्स को प्रिजर्व करने का। अगर आपके पास ये प्लांट्स हैं तो सीड्स प्रिजर्व कर लीजिएगा, और अगर आपके पास ये प्लांट नहीं है तो आप कहीं पार्क वगैरह से भी इसके सीड्स ला सकते हैं नेक्स्ट टाइम के लिए। पार्क में बहुत आराम से ये उगे हुए आपको दिख जाते हैं। और आप सारे सीड्स एक ही बार में कलेक्ट मत करिएगा। हो सकता है कि आपको रोज़ दो दो फ्लावर के सीड मिले, तो आप ऐसे करिएगा, इकट्ठे करते रहिए और उसको एक साथ रख रखते रहिए और उसको बाद में इसको ड्राई कर लेंगे। लेकिन अभी आपको ऐसा नहीं करना है कि एक एक वेट करेगी सारे सीड एक साथ होंगे, ऐसे नहीं होता है। कुछ कुछ फ्लावर आपको रोज़ रोज़ आपको ड्राई अप होते नज़र आएंगे, तो आप उसी तरह से उसके सीड्स कलेक्ट करेंगे। एक बार में सारा प्रोसीजर नहीं होगा। तो जब आप इसके सारे सीड्स कलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको इसको ड्राई करना है। दो या तीन दिन धूप में कर सकते हैं, या अगर छाया में करना चाहते हैं तो पाँच से छः दिन। और आपको जब आप करेंगे तो आपको इसको छूने से पता चलना चाहिए कि ये ड्राई हो चुके हैं। जब आपको छू कर देखेंगे तो ये आपको इसके जो कैलेंडुला के सीड्स होते हैं वो सौंफ जैसे नज़र आते हैं। जब ये पूरे ड्राई अप हो जाएंगे तो आपको इसकी छनछनाहट या खनक भी नज़र आएगी। उतना ही इसको सुखाना है, ज़्यादा नहीं ड्राई करना है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएंगे और नेक्स्ट टाइम जर्मिनेट नहीं होंगे। इन सीड को प्रिजर्व करने के लिए आपको कोई भी फंगिसाइड यूज़ करना है, वो अपनी मर्ज़ी से आप कर सकते हैं, या आप चाहें तो इसमें टर्मरिक भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो टर्मरिक आपकी मसालेदानी की नहीं होनी चाहिए, जिसमें नमक के साथ नमक के ट्रेसेस नहीं होने चाहिए, क्योंकि जो साल्ट होता है वो बरसात में गीला हो जाता है और अगर उसके ट्रेसेस हल्दी में होंगे तो वो आपका सारा सीड्स ख़राब कर देगा। तो आप अलग से कहीं से हल्दी ले लीजिए जहाँ आप रखते हैं और उसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से, ताकि सारे पे एक छोटा सा पतला सा कोट चढ़ जाए फंगिसाइड का। फंगिसाइड से फिर उसको कोई फंगस नहीं लगेगा। और आपको सीड्स को प्रिजर्व करके ऐसी जगह रखना है जहां इसको ना तो डायरेक्ट सनशाइन लगे और ना ही डायरेक्टली पानी के या बरसात के पानी के संपर्क में आए। इसको आप अच्छे से पैक करके अपने किसी कबर्ड में या कमरे में अंदर रख सकते हैं। ना इसे किचन में रखना है और ना ही गार्डन में रखना है।
ज़्यादा गर्मी और बरसात का इससे डायरेक्ट सामना नहीं होना चाहिए ताकि ये सीड नेक्स्ट टाइम जर्मिनेट हो सके। तो हमें इसको बड़े ही ध्यान से किसी भी कबर्ड में सेव कर लेना है। और इसे सेव करके रखने के लिए आप किसी भी प्लास्टिक की बॉटल या कंटेनर की बजाय इसको कागज़ की बैग में ही पहले प्रिजर्व करें, उस पर लिख लें, टाइम और मंथ लिख लें और उसके बाद आप उसको रखें, क्योंकि जो पेपर होता है वो कोई मॉइस्चर अगर ऑब्जर्व कर लेता है, अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर इसमें बन भी जाएगा तो हम सारे सीड्स ऐसे रख लेंगे और इसको कागज़ में रखने के बाद अच्छे से टेप से पैक कर देंगे और उसके बाद अगर आप चाहें तो इसको किसी प्लास्टिक के कंटेनर में रख सकते हैं। ऐसे छोटे छोटे पैकेट आपको बाज़ार से बने बनाए मिल भी सकते हैं या आप इन्हें खुद घर में भी बना सकते हैं। अगर आप ऐसे पैकेट नहीं बनाना चाह रहे हैं तो आप सिंपल पेपर ले लीजिए और उसमें इसको सीड्स को रखने के बाद जैसे पुड़िया जैसा बनाया जाता है वैसे आप बना के रख सकते हैं। बस आपको अच्छे से रखना है ताकि इसमें नमी ना जाए। सीड को अच्छे से प्रिजर्व किया जाएगा तभी वो नेक्स्ट सीज़न के लिए जर्मिनेट होने के लिए तैयार रहेगा। अदरवाइज़ हमारे सारे प्रिकॉशंस ख़राब हो जाएंगे और सीड भी जर्मिनेट नहीं होंगे। तो बस हमें इसको बचाना है तेज़ धूप से और बारिश की नमी से। उसके लिए हम पेपर वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो उससे कोई मॉइस्चर नहीं बनेगा। अगर डायरेक्ट इसको प्लास्टिक किसी डिब्बे में रखा जाएगा तो ये खुद के मॉइस्चर से ही ख़राब हो जाएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। आप मुझे social media पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।